अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे मसाला फ्रेंच फ्राइज़। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी सी बनती है। ये प्लेन फ्राइज़ से बिल्कुल डिफरेंट और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो एक बार इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना इसे। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे आधा किलो आलू लिया है और ये पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं हमने, मीडियम साइज़ के आलू हैं। और इसके लिए आप पुरानी आलू का इस्तेमाल करें। पुरानी आलू में जो पानी की क्वांटिटी होती है, वाटर की क्वांटिटी होता है आलूओं में, वो कम होती है। तो इससे हमारे जो आलू होंगे फ्राई करने के बाद बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अच्छे से बिल्कुल गले हुए होंगे अंदर से भी। इसके लिए आप नए आलू का इस्तेमाल मत करिएगा। आप चाहे तो इसके लिए पहाड़ी आलू भी ले सकते हैं या चिप्सोना आलू भी ले सकते हैं, उनके बहुत ज़्यादा अच्छे बनते हैं। तो अब इस तरह से हम फ्रेंच फ्राइज़ शेप में कट कर लेंगे। इस तरह से आलूओं को हमने काट लिया है। अब इसको अच्छे से हम धो लेंगे। इसके अंदर का जो स्टार्च है अच्छे से साफ़ कर लेंगे हम। अब हम एक भगोनी में एक लीटर के करीब हम पानी गर्म कर लेंगे और साथ ही इसमें नमक भी डाल देंगे, टेस्ट के हिसाब से अपने डालेंगे। तो आलू में बॉयल आ चुका है। अब इन आलूओं को हमें थोड़ी देर के लिए इनको हल्का सा बॉयल करना है। करीब पाँच मिनट के लिए इनको हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे। हल्का सा बॉयल करने से इसके अंदर जो एक तो नमक भी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि हम थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो पानी इसमें से जो छोड़ेगा तो वो इसमें ख़त्म हो जाएगा। एक रीज़न ये भी है। अगर आप थोड़ी सी क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं, फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा ज़्यादा है। दो दो से तीन बार इसे हमें फ्राई करना पड़ेगा। तो हल्का सा ब्लांच कर लेंगे इसको, हल्का सा आलूओं को हम बॉईल कर लेंगे। करीब फिफ्टी परसेंट तक हमें इसे बॉईल करना है। आलू ये देखिए हमने थोड़ी देर के लिए बॉईल कर लिया है। आलू का कलर भी देख सकते हैं चेंज हो चुका है। और हल्का सा उंगली के नाखून लगाएंगे ना हल्का सा, तो ये अंदर की तरफ ही जाएगा, हल्का सा सॉफ्ट सा लगेगा आपको। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं गलाना, नहीं तो टूट जाएंगे ये। अब हम इसको छान लेते हैं। अब हम एक मिक्सिंग बोल लेंगे। इसमें हम एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च लेंगे। चाहे तो आप पाउडर ले सकते हैं इसकी जगह। हमने कुटी हुई लाल मिर्च इसलिए लिया है कि थोड़ा सा ये देखने में अट्रैक्टिव लगेगा। एक टीस्पून इसमें हम धनिया पाउडर भी डालेंगे।
आधा छोटा चम्मच इसमें हम काली मिर्च पाउडर डालेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें हमने हल्दी पाउडर डाला है, थोड़ा सा डाला है, इससे फ्राइज़ के कलर बहुत अच्छे आएंगे। एक टीस्पून इसमें हमने चाट मसाला पाउडर डाला है। एक टीस्पून इसमें हमने ऑरिगेनो डाला है और थोड़ा सा नमक डालेंगे। आलू में हमने नमक पहले ही डाल दिया है तो यहाँ पे बहुत थोड़ा सा डालेंगे। जो मसाले हैं इन्हीं के लिए बस डालेंगे हम। तो हाफ़ टी स्पून से भी कम हमने इसमें नमक डाल दिया है। और इसमें हम चार बड़े चम्मच, चार से पाँच बड़े चम्मच इसमें हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे। इससे हमारे जो फ्राइज़ होंगे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो तो आप अरारोट भी डाल सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच इसमें हमने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। इससे बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा। अगर आपके पास हो तो ज़रूर डाल दीजिएगा इसको। अब ये सारे सूखी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। ये सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमने आलू छान के रखा था इसे हम डाल देंगे। आपको अब इसको ज़्यादा सुखाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हल्का सा गीला रहेगा आलू तो इसमें कोटिंग अच्छे से चिपक जाएगी। तो इस तरह से हम टॉस कर लेंगे हल्का सा, तो अच्छे से इसके ऊपर कोटिंग सी आ जाएगी। अगर थोड़ा सा सूखा लग रहा हो तो इसमें हल्का सा पानी आप स्प्रिंकल करके हल्का सा इसमें पानी डाल सकते हैं। छिड़कते हुए डालिएगा, नहीं तो एक जगह ये रह जाएगा। और देख सकते हैं आलू पे कोटिंग कितने अच्छे से आ चुकी है। इसमें मैंने एक टेबल स्पून के करीब हमने पानी हल्का सा लिया है, उसको इस तरह से छिड़कते हुए हम इसको डालेंगे। आलूओं पे मसालों की कोटिंग अच्छे से हो चुकी है। इसमें आपको पानी बहुत थोड़ा सा डालना पड़ेगा, जितना आपको ज़रूरत लगे उतना ही डालिएगा, ज़्यादा पानी मत डालिएगा। अब इसको हम चलते हैं फ्राई करने की तरफ। तो एक कढ़ाई में हम तेल गरम कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद इसमें हम थोड़े थोड़े बैच में करके डालेंगे। थोड़ी देर के लिए इन्हें हम फ्राई होने देंगे बिना टच किए हुए। अब थोड़ी देर के बाद इसका हम साइड चेंज कर देंगे, हल्का सा इनको पलट लेंगे हम। अलटते पलटते हुए हम इसे क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। तो ये जब अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तो आपको ये लाइट से फील होने लगेंगे, बिल्कुल हल्का सा लगेगा। गोल्डन क्रिस्प फ्राई करने के बाद इसे हम तेल से निकाल लेंगे। एक बार फ्राई करने के बाद दूसरे बैच में भी हम इसको फ्राई करके निकालेंगे। तो गोल्डन क्रिस्प इसे भी हम फ्राई करके निकालेंगे। और देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी फ्राई हो चुका है। तो इस तरीके से बना के ज़रूर ट्राई करिएगा मसाला फ्रेंच फ्राइज़। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक ले अल्लाह हाफिज़।